स्तनपान कराने की kros cradle स्तिती पर spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम सीखेंगे मा और शिशु के लिए स्तनपान की सही स्तिती जुनना, स्तनपान से पहले मा की तयारी और kros cradle स्तिती करने की समपूर्ण क्रिया विधी। तो चलिए शुरू करते हैं। दुनिया भर में माएं अपने शिशुओं को विभिन्न प्रकार की स्थितियों में स्तनपान कराती है। एक मा और उसके शिशु के लिए स्थनपान कराने की सबसे अच्छी स्थिती वो होती है जिसमें मा और शिशु दोनों के लिए स्थनपान शुरू से अंत तक आराम दायक हो। शिशु मा के स्थन से गहरा जुडाव कर पाए और उसे भरपूर दूद्ध मिल पाए। आज हम स्थनपान कराने की क्रॉस क्रेडल स्थिती के बारे में सीखेंगे। ये स्थिती शिशु के शरीर पर पूरा नियंतरन रखने के लिए, मा के स्थन को सही आकार में पकड़ने के लिए और शिशु का स्थन से गहरे जुडाव के लिए सबसे बहतरीन स्थिती है। स्तनपान कराने से पहले मा को अपने हाथों को अच्ची तरह से धोकर सुखाना चाहिए. फिर उसे एक गिलास उबाल कर थंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए. स्तनपान कराने वाली माओं के स्तनों में आम तौर पर 750 से 850 मिलिलीटर दूद बनता है. इसलिए उन्हें रोज ज्यादा पानी पीने की जरूरत होती है. अब सीखते हैं मा के बैचने की सही स्तिती. मा को फर्ष या पलंग पर पाल्थी मार कर बैचना चाहिए. या फिर कुर्सी पर बैच कर अपने दोनों पैरों को फर्ष पर सपाट रखना चाहिए. अगर कुर्सी बहुत उची होने क मा के पैर फर्ष तक नहीं पहुच पा रहे हो, तब वो अपने पैरों को फर्ष पर रखे, छोटे स्टूल या तकिया पर रख सकती है. जब मा बैठे, तब उसे ये पक्का करना चाहिए कि उसकी पीच सीधी हो, ताकि उसे पीच दर्द ना हो, उसके कंधे ऊपर उठाये हुए या जुके हुए ना हो, और वो ये आरामदायक स्थिती स्तनपान समाप थोने तक कायम रखे. अब मा को बू स्तन बाहर निकालना चाहिए जिससे वो अपने शिशु को स्तनपान कराना चाहती है. उसे पक्का करना चाहिए कि उसके स्तन पर ब्रा या बलाउस का दबाफ ना पढ़े. सही तरह से बैचने के बाद शिशु को मा के पास लाए. मा को अपने शिशु का सर उस हाथ से पकड़ना चाहिए जो स्तनपान कराने वाले स्तन की दूसरी तरफ हो. मा के उसी हाथ की बगल के अंदर शिशु के पैरों को रखे. इस चित्र में मा उसकी शिशु को अपने दाहिने स्तन से दूथ पिलाएगी. इसलिए शिशु के पैर मा की बाई बगल के अंदर रखे हुए है. मा ने अपने बाए हाथ के अंगूठे और उगलियों से अपने शिशु के सर के निचले हिस्से को पकड़ा हुआ है. अगर मा शिशु को पकड़ने में मदद चाहती है, तो वो शिशु के नीचे अपनी गोद में तक्या रख सकती है. याद रहे, मा को नीचे जुक कर अपना स्तन शिशु की और कभी नहीं लाना चाहिए. ऐसा करने पर उसे पीट दर्ध हो सकता है. मा को अपनी पीट हमेशा सीधी रखनी चाहिए और शिशु को उपर उठा कर स्तन तक ले आना चाहिए. अब सीखते हैं मा के अंगूठे और उंग्लियों को रखने की सही स्तिती. मा कांगूठा शिशु के एक कान के पीछे और बाकी उंग्लिया शिशु के दूसरे कान के पीछे होनी चाहिए. उसे अपनी उंग्लियों को शिशु के कानों के पीछे से हटा कर शिशु के गर्दन पर नहीं लाना चाहिए. मा की कलाई शिशु के कंधों के बीच होनी चाहिए. मा को अपने हाथ से शिशु के सर पर पीछे से दबाव नहीं डालना चाहिए. इससे स्तनपान के दौरान शिशु को आराम मिलेगा. अब सीखते हैं शिशु के शरीर को रखने की सही स्थिती. मा के शरीर पर शिशु के पेट से हल्का सा दबाव पढ़ना चाहिए. दोनों के शरीर के बीच की दूरी कम करने से शिशु को स्तन तक पहुचने में कम ताकत लगेगी और स्तन से गहरा जुडाव शिशु के लिए आसान हो जाएगा. इसके बाद दूसरी जरूरी बात है शिशु का पूरा शरीर एक सीधी रेखा में होना जब हम खाना खाते हैं, हमारा सर, गला और शरीर एक सीधी रेखा में होते हैं लेकिन स्तनपान के समय माएं अक्सर शिशु को उसकी पीट पर लिटा कर उसके सर को स्तन की तरफ मोडती है। इससे स्तनपान शिशु के लिए मुश्किल हो जाएगा। स्तनपान के समय शिशु का सिर, गर्दन और शरीर हमेशा एक सीधी रेखा में होने चाहिए। इससे शिशु के लिए दूद निगलना आसान हो जाएगा। अब हम शिशु के शरीर की स्तिती के बारे में तीसरी जरूरी बात सीखेंगे। मां को उसके शिशु के पूरे शरीर को सहरा देना चाहिए। ऐसा ना करने पर, शिशु को स्तन से गहराई से जुड़ने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब देखते हैं शिशु के नाग और ठुड़ी की स्थिती. शिशु का नाग और मा का निपल एक सीधी रेखा में होने चाहिए और उसकी ठुड़ी स्थन के बहुत पास आगे की तरफ होनी चाहिए. इससे शिशु का स्थन से जुड़ते समय एरियोला का निचला हिस्सा अपने मूँ में लेना पक्का हो जाएगा, जिसकी वज़ा से शिशु अपने निचले जबडे से भरपूर दूथ पी पाएगा. कृप्या ध्यान दे निप्पल के आस पास के गहरे रणवाले भाब को एरियोला कहते हैं. अब शिशु के शरीर को सही स्थिती में रखने के बाद चलिये सीखते हैं स्थन को कैसे पकड़े. अपने दूसरे हाथ की उंगलियों से मा को अपने स्थन को नीचे से यू आकार में पकड़ना चाहिए. इस चित्र में मा अपने दाहिने हाथ से अपने दाहिने स्थन को पकड़ेगी. अंगूठे और उंगलियों की सही स्थिती समझने के लिए कलपना करे की मा के दाहिने स्थन पर एक घड़ी है जिसके बीचो बीच निपल है. मा को अपना दाहिना अंगूठा इस घड़ी के नौ नंबर की जगा पर रखना चाहिए. और उसे अपने अंगूठे के बाजू वाली दो उंगलियों को तीन नंबर की जगा पर रखना चाहिए. मा की उंगलियों और शिशू के होटों की दिशा हमेशा एक समान होनी चाहिए. ऐसा क्यों? एक आसान उधारण की मदद से समझते है. जब हम बड़ा पाओ या बर्गर खाते हैं, हमारे होट आड़े खुलते हैं. हम बड़ा पाओ या बर्गर को आड़ा पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके. यहां हमारे होटों और उंगलियों की दिशा एक समान है. अगर हम बड़ा पाव या बर्गर को लंब रूप से पकड़ेंगे, तब हम उसका बड़ा निवाला नहीं खा पाएंगे. अब शिशु के होटों की दिशा पर ध्यान दे. उसके होट लंब रूप से खुले है. इसलिए मा की उंगलियों को भी स्तन पर लंब रूप से रखना जरूरी है. इससे शिशु को एरियोला का निचला हिस्सा मूँ के अंदर लेने में मदद मिलेगी. शिशु के होटों की दिशा में होने के अलावा, मा की उंगलिया और अंगूठा हमेशा निप्पल से तीन उंगलियों की दूरी पर होने चाहिए. वड़ा पाओ या बर्गर खाते समय अगर हम उसे बहुत पास पकडगे तो हमारी उंगलिया बीच में होने की वज़ा से हम बड़ा निवाला नहीं खा पाएंगे. अगर हम उसे बहुत दूर पकड़ेंगे, तो उसका आकार हमारे मुँ में जाने के लिए सही नहीं होगा। इसलिए हम उसे सही दूरी पर पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके। उसी तरह शिशु के लिए स्तन को निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर पकड़ना सही है, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। इस दूरी को रखने के कई फाइदे है। इससे मा के उलिया शिशु को एरियोला का बड़ा हिस्सा मुँ में लेने से नहीं रोकेगी। मा सिर्फ निपल को नहीं दबाएगी जिससे बहुत कम दूथ मिलता है। मा एरियोला के नीचे वाली बड़ी दुगदन अलिकाओं को दबाएगी जिससे ज्यादा दूथ मिकलेगा। और स्तन का आकार सही बनेगा जिससे शिशु को स्तन से गहरा जुडाव करने में मदद मिलेगी। मा का अंगुठा निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर स्तन के उस तरफ होना चाहिए जहां शिशु का नाक है। और मा की दो उंगलिया निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर स्तन के उस तरफ होनी चाहिए जहां शिशु की थुड़ी है। अब फिर से वड़ा पाव या बर्गर के उधारन पर जाते हैं. वड़ा पाव या बर्गर को सही तरह से पकड़ने के बाद, हम उसे हमीशा दबाते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके. उसी तरह मा को अपने स्तन को नीचे से यू आकार में पकड़कर हलके से दबाना चाहिए। इससे शिशु को स्तन का बड़ा हिस्सा मूमे लेने में मदद मिलेगी। पर याद रहे मा को अपने स्तन को वी आकार में नहीं दबाना चाहिए। वी आकार के दबाव से मा को दर्थ होगा और शिशु को सिर्फ निप्पल से कम दूद मिलेगा। ध्यान रहे कि अंगूठे और उंगलियों से स्टन पर बराबर का दबाव पड़े। ऐसा ना करने पर निप्पल दाई या बाई और चला जाएगा जिसकी वज़ा से शिशु का स्टन से गहरा जुडा नहीं हो पाएगा। याद रहे स्टन को दबाकर शिशु की तरफ ना लाए। हमेशा शिशु को स्टन की तरफ ले कर जाए। अब शिशु क्रॉस क्रेडल स्थिती में है और स्टन पान के लिए स्टन से जुड़ने तयार है। स्टन से गहराई से जुड़ने की सही तकनी इसी श्रूंखला के दूसरे टूटॉरियल में समझाई गई है। शिशु का स्टन से गहरा जुड़ाव होने के बाद और अगर स्टन ज्यादा भारी न हो तो मा को अपने हाथ से अपने स्टन को छोड़ कर उस हाथ को शिशु के नीचे रख कर शिशु को सहारा देना चाहिए। इस स्थिती में मा को अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के बहुत करीब रखना चाहिए। इससे मा को स्तनपान कराते समय आराम मिलेगा। यहाँ पर ये चुटॉरियल समात्त होता है। इस चुटॉरियल में हमने सीखा, मा और शिशु के लिए स्तनपान की सही स्थिती चुनना, स्तनपान से पहले मा की तयारी और क्रॉस क्रेडल स्थिती करने की समपूर्णक रिया विथी। इस टुटॉरियल का योगदान स्पोकन टुटॉरियल प्रोजेक्ट IIT बॉंबे द्वारा किया गया है। स्पोकन टुटॉरियल प्रोजेक्ट बारत सरकार के NMEICT MHRD द्वारा वित्त पोशित है। इस मिशन पर अधिक जानकारी इस लिंक पर उपलब्ध है। ये टुटॉरियल वील्स क्लोबिल फाउंडेशन की ओर से दिये गए उदार योगदान द्वारा आंशिक रूप से वित्त पोशित है। ये टुटॉरियल मा और शिशु पोशिन प्रोजेक्ट का हिस्सा है। इस टुटॉरियल की ज्यान शेत्र समिक्षक है। डॉक्टर रूपल दलाल, M.D. बाल चिकिट्सा। IIT बॉम्बे से मैं आहार विशेश अग्य तस्नीम शेक एनिमेटर शीतल जोशी के साथ आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुरने के लिए धन्यवाद।